Hello my friend, how the जोश। <laughs> nifty में बाय करो तो नीचे आना स्टार्ट कर देती है और nifty नीचे जाता हुआ देख BANKNIFTY को अगर सेल करो तो वो ऊपर जाना स्टार्ट कर देती है। बड़ा ही कॉम्प्लिकेटिव स्ट्रक्चर बनाया हुआ है यहाँ पे। चलो ये तो होता ही रहेगा। मैं हूं आपका दोस्त वीएम और स्वागत है आप सबका हमारी YouTube channel verified market waves में। आप देख रहे हैं सीधी बात नो बकवास। तो चलिए चलते हैं सीधा ही nifty के चार्ट के ऊपर और देखते हैं कि यहाँ पे किस तरीके की मूव अगले वीक में आ सकती है। तो nifty के चार्ट के ऊपर आएंगे तो वहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो नीचे से जो ट्रेंड लाइन आ रहा था ना, ठीक है, उसका ब्रेकडाउन करने के बाद nifty कहीं ना कहीं पे वापस दोबारा जो है उसको रिटेस्ट कर चुका है, ठीक है। अब तो यहाँ पे मैंने पिछले वीक जैसे कि बात की थी आपको, वैसा ही कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, कोई भी चेंजेस अभी तक दिख नहीं रहा है, ठीक है, या फिर आ, ऐसा कोई मूव नहीं दिख रहा है कि हाँ ये यहाँ से ही सीधा ऊपर की ओर निकल जाएगा, ठीक है। और बीच में अगर आप यहाँ पे गौर करोगे ना, ठीक है, ये वाले रेंज के अंदर, तो आपको कुछ चीजें दिखाई देगी जो मैंने आपको अपने टेक्निकल एनालिसिस प्रोग्राम वाले वीडियो के अंदर गैप एनालिसिस में सिखाया हुआ है। वीडियो का थंबनेल यहाँ पे दिखाई देगा आपको, उसके ऊपर आपको उस वीडियो का लिंक भी मिल जाएगा, आप देख सकते हो। तो इस चीज को अच्छी तरीके से समझ पाओगे जो यहाँ पे आ, बनी है, ठीक है। ये क्या है ये मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। ये आ, जितना बना है ना वो क्या है वो मुझे जरूर बताना, ठीक है। उसका नाम मैं यहाँ पे नहीं लूंगा, वो आप कमेंट बॉक्स में बता देना। ओके, तो ये पैटर्न कर क्या सकता है? देखो ये आ, जिस तरीके से फॉर्म हुआ है ना यहाँ पे, आ, जिस हिसाब से मैं देख रहा हूँ, ठीक है, यहाँ से एक गैप अप हुआ, उसके बाद वहीं पे पूरा दिन काम किया और उसके दूसरे ही दिन सीधा नीचे आ गया और तीसरे दिन उस कैंडल के नीचे या उसके आसपास जो है कहीं ना कहीं पे उसने क्लोजिंग दी है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं ये मार्क कर देता हूँ यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन से, ठीक है, तो ये जो लेवल है ना 17,516, वो आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब क्यों इम्पोर्टेंट है? देखो जब तक 17,500 ये कटेगा नहीं, मोटा मोटी पकड़ लो 17,500, ठीक है, 17,500 कटेगा नहीं तब तक वो नीचे नहीं जाएगा। लेकिन 17,500 जैसे ही कटेगा ना वो तुरंत ही आपको एक फ्रेश सेलिंग जो है वो दिखाएगा, ठीक है। दूसरी बात, आपका ये टॉप जो है ना वो अभी के लिए फिलहाल के लिए आपको आ, कहीं ना कहीं पे कटता हुआ दिखेगा नहीं, ये पैटर्न उस तरीके की है, ठीक है। अगर आप पैटर्न के बारे में नहीं जानते हो तो वो वीडियो ज़रूर देखना, वो आपको आ, सब कुछ पता चल जाएगा वहाँ से। और मुझे कमेंट बॉक्स में आ, बताना मत भूलना कि ये पैटर्न कौन सा है, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं, अवली चार्ट पे जाते हैं, nifty का स्ट्रक्चर देखने की कोशिश करते हैं एलियट वेव के हिसाब से। देखो मैं जहां तक जानता हूं, पहले तो मैं ये ट्रेंड लाइन हटा देता हूं, ठीक है, क्योंकि इसका काम भी हो चुका है, ये रीटेस्ट हो चुका है और ऊपर निकलना स्टार्ट कर दिया था इसने, ठीक है। अब इसको निकलना है तो यहीं से निकल जाना चाहिए, यहाँ पे वापस नहीं आना चाहिए। तो ये वाली ट्रेंड लाइन का जो वाइट ट्रेंड लाइन है उसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं, तो उसको मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे देखो, अगर आप, मैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन लगा देता हूँ, ध्यान से देखोगे ना तो ये एक जो ट्रेंड लाइन ऊपर ले जा रही थी मार्केट को, उसने nifty ने आज जो है उसको कहीं ना कहीं पे काट दिया है, पहली बात, ठीक है। वो ट्रेंड लाइन जो है उसका ब्रेकडाउन कर दिया है। ऊपर से यहाँ पे ये डेली पे मैंने जो पैटर्न बताया उसका भी एक लेवल आ रहा है, ठीक है, जिसके आसपास ही कहीं ना कहीं पे हमने क्लोजिंग ली है। तो जिस हिसाब से मैं nifty को देख रहा हूँ, मुझे अभी के लिए तो मान लो कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या हो सकता है, एलियट वेव के हिसाब से देख रहा हूँ ना, तो ये यहाँ से यहाँ तक जा सकता है रीटेस्ट करने के लिए, ठीक है। ये जो आपको दिख रहा है ना, ये आपका सेल जोन बन सकता है, ठीक है। अब यहाँ से गिरेगा और अगर और अगर देखो यहाँ ध्यान से सुनना, हाँ, और अगर मान लो कि यहाँ पे रुका नहीं ना, ठीक है, ये पूरी रेंज जो आ रही है ना वो सत्रह हजार एक सौ से लेके सत्रह हजार दो सौ पचास के आसपास की आ रही है, ठीक है। मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, यस, सत्रह हजार दो सौ पचास से लेके सत्रह हजार एक सौ के बीच की जो रेंज है, ठीक है, वहां पे अगर रुका नहीं ना तो आपका ये वाला जो लो है ना वो भी आसानी से पहले कट हो जाएगा, ठीक है। ये ध्यान में रखना आप, ये वाला लो जो है ना वो तो वो ऐसे ही कट कर देगा। तो ये दोनों के बीच का अगर पॉइंट देखे, ठीक है, तो आपको पहले तो यहाँ पे एक कंफर्मेशन मिल सकती है। अगर 17,500 के नीचे काम करना स्टार्ट करता है ना तो तो फिर वहां पे ये पैटर्न के हिसाब से आप कंफर्म कर सकते हो, ठीक है। ये गैप एनालिसिस का एक पार्ट था जिसके अंदर मैंने समझाया है। तो यहाँ से पहले तो एक कंफर्मेशन मिल जाएगा और उसके बाद यहाँ पे अगर नहीं रुकता है ना तो फिर कंफर्म है कि वो 16,800 के आसपास आ रहा है, ठीक है। तो अगले वीक के लिए आ, मेरे अंदाजे से इतना काफ़ी है, ठीक है। अगले वीक में शायद इतना काम तो वो कर सकता है, ठीक है। अब बात रही ऊपर जाने की, ठीक है, अगर ये ऊपर जाएगा ना तो जैसे कि मैंने बताया आपको, यहाँ पे एक छोटा सा जो है वो कहीं ना कहीं पे सेलर जो है, बियर्स जो है वो बैठे हुए हैं, ठीक है, और यहाँ पे बड़े वाले जो बियर्स है वो बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं पे मार्केट कहीं पे जाने वाला नहीं है। वैसे बजट से पहले भी मैंने आप लोगों को बता दिया था कि nifty में अगले दो तीन महीने क्या होने वाला है, ठीक है, तो ज़्यादा तो कुछ होने वाला दिख नहीं रहा है। हाँ, रेंज बड़ी है, देखो यहाँ पे अगर हम देखने जाए ना तो रेंज बड़ी है, ठीक है, और वो रेंज क्या निकल के आ रही है, अठारह हजार चार सौ से लेके सोलह हजार चार सौ, ये रेंज बहुत बड़ी है। उसकी वजह से आपको लगेगा कि हाँ सर आप बोल रहे थे कि मूवमेंट ज़्यादा नहीं करेगा, मूवमेंट तो करेगा वो, मूवमेंट करेगा वो, लेकिन जाएगा कहीं पे नहीं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे ना तो आप मार्केट में कहीं ना कहीं पे, जैसे कि हमने पिछले वीक जो बात की थी उसी तरीके से उसके आसपास ही कहीं पे खड़े होगे, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च के आसपास, ओके। तो कहीं ना कहीं पे अगर मैं देख रहा हूँ तो nifty के अंदर कुछ बड़ा अगर होने वाला है तो वो अभी के लिए नहीं दिख रहा है। अभी के लिए एक छोटी सी मुंह के लिए जा सकते हो और अपनी जो भी पोजीशन है बना रहे हो ना वो कम से कम थोड़ी रखो, ज़्यादा पोजीशन बनाने की कोशिश मत करना और हो सके तो ओवरनाइट पोजीशन ज़्यादा लेके मत जाया करो, ठीक है। तो ये था nifty का अपना पूरा जो भी एनालिसिस है वो, क्योंकि यहाँ से ये नीचे जा सकता है, कहीं ना कहीं पे दिख रहा है, ठीक है। कमेंट बॉक्स में आप ये बताना मत भूलिएगा कि ये पैटर्न कौन सा है, ठीक है, ये आपको बताना ही है, ठीक है। ये पूरा का पूरा पैटर्न क्या बना है वो बताना है आपको, ओके। सो चलिए चलते BANKNIFTY के ऊपर। BANKNIFTY क्या दिखा रहा है तो देखो, आ, BANKNIFTY जिस तरीके से डेली पे दिख रहा है उसमें कहीं ना कहीं पे आ, वो जो nifty में बना है वो पैटर्न तो नहीं बना अभी तक, ठीक है, और आ, वो दिख भी नहीं रहा है अभी के लिए। और अगर आवरली चार्ट पे जाए तो एलियट वेव के हिसाब से मैं अगर आ, इसमें कुछ फ्रेश देख रहा हूँ, ठीक है, तो मैं ये देख रहा हूँ कि ये वाली जो ट्रेंड लाइन है यहाँ पे ना आप एक ट्रेंड लाइन लगा दो, देखो ये यहाँ से एक ट्रेंड लाइन लगा दो, ठीक है। अगर इसके नीचे इसका ब्रेकडाउन हुआ ना, इसके नीचे अगर इसका ब्रेकडाउन हो गया और वो सस्टेन हो गया, चाहे तो एक बार रिटेस्ट करने जा सकता है, ठीक है, और वहां से अगर ये गिरा ना तो तुरंत ही आपको यहाँ तक के जो टारगेट है वो देखने को मिल जाएगी, ठीक है। लेकिन यहाँ से ये जो BANKNIFTY ये मूव करेगा ना ठीक है, उसमें nifty जो है ना वो बड़ा मुँह देगा नीचे का। अगर ये वाला मुँह BANKNIFTY में आया ना तो nifty के अंदर बहुत ही बड़ा मुँह होगा, BANKNIFTY से ज़्यादा होगा, ठीक है। और BANKNIFTY जो है वो कहीं ना कहीं पे यहाँ कहीं पे रिवर्सल देना स्टार्ट करती है तो फिर हम वापस से BANKNIFTY के अंदर ऊपर जा सकते हैं। और कहीं ना कहीं पे BANKNIFTY जो है वो बेहतर दिख रहा है nifty के मुकाबले, BANKNIFTY जो है वो nifty के मुकाबले बेहतर दिख रहा है। इसीलिए मैंने आज थंबनेल में एक कॉमेडी टाइप थंबनेल दिया हुआ है, क्योंकि जहाँ तक हम जानते हैं, ठीक है, मार्केट का ये जो स्ट्रक्चर बना है, ओके, तो ये आ, सारी चीज़ें जो है वो कहीं ना कहीं पे हमें आ, ये इस ओर ले जाती है कि ये जो मार्केट के अंदर BANKNIFTY जो है ना वो ज़्यादा बेहतर है nifty के मुकाबले, ठीक है। और अगर आ, इसका आप डेली पे चार्ट देखोगे ना BANKNIFTY का, तो यहाँ पे आपको HEAD AND SHOULDER जैसी पैटर्न बनती हुई दिखेगी, ठीक है। लेकिन फिर भी आपको ध्यान में रखना है ये वाली ट्रेंड लाइन टूटती है तो यहाँ तक आ सकता है, ओके, उसके बाद जो है वो कहीं ना कहीं पे ऊपर निकल सकता है। तो BANKNIFTY अच्छा दिख रहा है nifty के मुकाबले। लेकिन आप जो भी काम कर रहे हो ना, अगर मान लो कि आपको आ, अगले वीक में कहीं पे ऐसा दिख रहा है कि मार्केट जो है यहाँ से घूम सकता है और हमारे आ, मतलब आपने जो एनालिसिस किया है उस हिसाब से कुछ बाय करना है, तो बाय के लिए आ, मुझे कहीं ना कहीं पे BANKNIFTY जो है वो अच्छे लेवल से, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मैंने बताया ना कि ये वाला लेवल अगर आ जाता है तो ये अच्छा लेवल माना जाएगा, यहाँ कहीं से प्रीफर करूँगा, ठीक है। मतलब ये मान के चलो, ठीक है, कि nifty के अंदर जब भी आ, सेलिंग साइड के आ, एनालिसिस करके जो भी बन रहा है ना उस साइड पे आप ले सकते हो, लेकिन BANKNIFTY जो है ना उसमें आप ऊपर के मूव लेने की कोशिश करना, उसमें नीचे की मूव जो है वो कम से कम मिलेगी, ठीक है। और ज़्यादातर केस में ऐसा भी हो सकता है कि शायद गैप डाउन करके भी अपना काम खत्म कर ले, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे nifty और BANKNIFTY दोनों जो है उसके अंदर अपने अपने डायरेक्शन चेंज है। BANKNIFTY यहाँ पे करेक्शन करेगा तो nifty ऑलरेडी आपका नीचे का लो जो है वो कट कर सकता है, तो ये आप ध्यान में रखिएगा। जो लोग चार्ट में कुछ सीखना चाहते हो ना वो संडे दोपहर सवा दो बजे फ्री रहे, ठीक है, क्योंकि इस संडे बेहतरीन और बेस्ट मल्टीबैगर पैटर्न जो है वो सिखाया जाएगा और समझाया जाएगा वहां पे कि किस तरीके से इसके ऊपर ट्रेड ले सकते हैं हम। तो वो सारी चीज़ों के बारे में हम संडे को बात करने वाले हैं, तो वहाँ पे जुड़ने की कोशिश करना और आपके जो भी एजुकेशन रिलेटेड क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन वहाँ पे आप लाइव में पूछ सकते हो। तो आपको संडे को जो है वो वहाँ पे हाजिर हाजिर रहना है और वहाँ पे सिखाया जाएगा सारी चीज़। और अगर आप ज़्यादा डीप में जानना चाहते हो या फिर कोई एडवांस एलियट वेव सीखना चाहते हो तो हमारा एमबीटी प्रोग्राम जो है उसको ज्वाइन कर सकते हो, जिसका रजिस्ट्रेशन थर्टी फ़र्स्ट मार्च तक चलेगा और उसके अंदर सिर्फ़ टेन स्टूडेंट ही लिए जाएँगे। ठीक है? तो उसका जो कांटेक्ट नंबर है वो आपको इस वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहाँ से आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो। और हाँ, जो भी लोग नए हैं और ये वीडियो देख रहे हैं उनको मैं बोलूँगा कि सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको ऐसे बेस्ट कॉन्सेप्ट जो है वो Stock Market के बारे में मिलते रहेंगे। और हाँ, बेल आइकॉन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि हर नए आने वाले अपडेट के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ठीक है? और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट बॉक्स में वो nifty का कौन सा पैटर्न बना है गैप एनालिसिस का, वो बताना मत भूलिएगा। और हाँ, आपको कमेंट में इस बार एक चीज़ लिखनी है कि आपको हमारे वीडियो से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, हम जो ये वीडियो बना रहे हैं उससे आपको क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। ठीक है, फ़ायदे हो रहे हैं वो भी लिख सकते हो, और अगर कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा है तो वो भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, सो चलिए बाकी मिलते हैं संडे को और सीखेंगे कि मल्टीबैगर पैटर्न कैसे फाइंड करनी है। लेकिन उससे पहले जितने भी मेरे दोस्तों ने ये सारे वीडियो नहीं देखे हैं वो देख लेना, वरना आपको वहाँ पे थोड़ा सा आ, समझना मुश्किल हो जाएगा। हमारे यूट्यूब चैनल पे ये सारे वीडियो जो है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पड़े हुए हैं। ठीक है, आप वहाँ पे जाके देख सक देख सकते हो। तो चलिए फिर मुलाकात होगी संडे को, तब तक के लिए good bye and happy weekend. Thank you.